नमस्ते बच्चों, स्वागत है आपका फिर से आपके प्यारे YouTube channel innovative ashutosh पर। बच्चों, पिछले वीडियो में मैंने आपको कक्षा 6 के हिंदी के पाठ दूसरा हार की जीत का प्रश्न उत्तर कराया था। आपने इसे अच्छा पसंद किया, काफ़ी संख्या में पसंद किया है। आइए इसके प्रश्न उत्तर के बाद एक छोटा सा worksheet करते हैं, आपको मज़ा आएगा। उसमें 4 या 5 प्रश्न ही होंगे, बहुत ही छोटा वीडियो होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला प्रश्न, बाबा भारती कौन से पहर के आरंभ होते ही अपनी कुटिया से निकलकर ठंडे जल से स्नान करते थे? आप जानते हैं बाबा भारती एक ऐसे सिम साधारण इंसान थे जो कि अपने घोड़े के साथ एक कुटिया में रहते थे। तो यहाँ एक शब्द है पहर, पहर को प्रहर भी बोल सकते हैं। भारतीय जो काल गणना या समय गणना है उसमें पहर का जिक्र है और एक पहर जो है वह छः घंटे का होता है। यही कारण है कि जब हम बोलते हैं दो पहर मतलब छः और छः बारह हो जाते हैं, मतलब दिन के बारह बज जाते हैं। उसी तरह बहुत सारे घरों में चौपहर वाला कीर्तन भजन होता है, जिसको गांव घर में चौपहरा भी बोलते हैं। तो चौपहर मतलब चार पहर वाला, चार पहर मतलब छः गुना छः जोड़ छः जोड़ छः जोड़ छः, मतलब टोटल चौबीस घंटे का एक जो भजन कीर्तन होता है वह चौपहर कहलाता है। तो इसलिए पहर हो गया छः घंटे का समय। तो कुटिया से निकलकर ठंडे जल से स्नान कब करते थे? वह होता था जब तीसरा पहर बीत गया और चौथा पहर की शुरुआत होती थी, मतलब रात के बारह बजे। ठीक है, रात के बारह बजे बाबा भारती जो हैं वो कुटिया से निकल करके ठंडे जल से स्नान किया करते थे। चलिए, ये हो गया इसका उत्तर पहला नंबर। दूसरा, बाबा जी मैं यह घोड़ा आपके पास न रहने दूंगा, यह वाक्य किसने कहा था? बाबा जी को किसी ने एक तरह से धमकी दी थी। वह था डाकू खड़ग सिंह। कौन था? डाकू खड़ग सिंह ने ऐसा कहा था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ऐसा चलता है जैसे मोर घटा को देखकर नाच रहा हो, यह किसके लिए कहा गया है?
क्या सुल्तान के लिए, क्या भगवान के लिए, या बाबा भारती के लिए, या खड़क सिंह के लिए? चलिए देखते हैं उत्तर। यह सुल्तान के लिए कहा गया है। आप जानते हैं हार की जीत जो पाठ है उसमें सुल्तान नाम का एक बेहद ही आ, आ, खास और बहुत ही अच्छा घोड़ा है जो बाबा भारती का है, तो उसका नाम सुल्तान है। अगला प्रश्न, बाबा भारती गांव के बाहर कहाँ रहते थे? छोटे से घर में, छोटे से तालाब में, छोटे से तालाब पर, छोटे से महल में या छोटे से मंदिर में? तो उत्तर इसका है छोटे से मंदिर में रहा करते थे। अगला प्रश्न, जिस तरह माँ को अपने बेटे को देखकर आनंद आता है, उसी तरह किसान को अपनी क्या चीज़ देख करके आनंद आता है? हल बैल, बेटा बेटी, या भगवत भजन, या लहलहाते खेत? तो सही उत्तर इसका है लहलहाते खेत। ठीक है, अब यही था अंतिम प्रश्न। बच्चों, यह चार पांच प्रश्नों का वीडियो उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा और आप आपको पसंद आया होगा। यदि अच्छा लगा तो लाइक कमेंट करके बताएं। ठीक है बच्चों, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर कोई नए टॉपिक के साथ। तब तक आप सभी का वीडियो देखने के लिए हार्दिक धन्यवाद।